देश में कैंसर के मरिजों की तादाद बढ़ती ही जा रही है लोगों में जंजागरुती करने के उद्देश से राश्ट्र संत्र तुकडोजी महराश कैंसर रीजनल अस्पताल की ओर से 31 मई को नो टो बैको डे मनाया जाएगा ऐसे जानकारी अस्पताल के डॉक्टर की टीम ने पत्रपरिशत में दी है डॉक्टर कतार सीहा राश्ट्र संत्र तुकडोजी महराश कैंसर हॉस्पिटल और रिसर्स सेंटर के संचालक इन्होंने कहा कि चौपन प्रतिशत फेपड़े के कैंसर के रोगी और 29 प्रतिशत पेट के कैंसर के बिमारे से गंभीर चरन में प् तन का 29.9 प्रतिशत गरभाशे के मुग का 11 प्रतिशत और अंडाशे का 4.3 प्रतिशत पाया गया है तथ्य पत्र के अनुसार 2020 में 61,160 के मुकाबले 68,762 महिलाओ 11 प्रतिशत की रुद्धी कैंसर के रोगियों के रूप में पाया जाएगा जबकि पुरूश कैंसर के रोग महराशन में 31.4 प्रतिशत लोग तंभाखो का सेवन करते है जहां 3.4 प्रतिशत सिग्रेट पीने वाले है और 2.7 प्रतिशत बीडि और 27.6 प्रतिशत लोग धुआ रही तंबाखो उतपात का उपयोग करते है तंबाखों के कारण होने वाली बिमारी में पहले स्तान पर गाल और स्वर्यंत्र के ऊपर की नीचे की जगह और जबान की नीचे का कैंसर शामिल है नागपुर में एक लाग की आबादी पर 91 पुरूश और 90 महिलाए कैंसर से पिडित है डॉक्टर बीके शर्मार आश्रसंत तुकडोजी कैंसर होस्पिटल के मानक चिकेचसक ने कैंसर के बढ़ती संख्या को देख कर चिंता जताई है उन्होंने बताया कि कैंसर की बढ़ती संख्या के प्रमूग कार्णों में से एक तंबाखु जैसे अन्यपदहर्थ का सेवन है तंबाखु से हमारे शरीर में 80% तक कैंसर की संभावना होती है और 40% मूग के कैंसर की संभावना होती है WHO नियमित रूप से हर साल एक थीम देती है जिससे परयावरे जागरन और जनजागरुती होती है 2022 में तंबाखु निशेद दिवस की थीम परयावरे की सुरक्षा है कैंसर को हम एक सामाने विमारी की तरह ना ले कैंसर या एक महामारी है जिससे हमें सतर्क रहना चाहिए और दूसरों को भी जागरुत करना चाहिए ऐसा डॉक्टर कृष्णा सिरमनवार राश्टर संत्त कुड़ुजी के सहसंचालक द्वारा कहा गया इस मौके पर बीसेन समक्ष अस्पताल के डॉक्टर उन्हें जानकारी दी है दर्शकों नमस्कार इस मौके में बीसेन की टीम रिजिनल अस्पतार कैंसर में है जहां पे हम आपको बता दे कि आयदीन कैंसर का जो रेशो है काफी जादा बढ़ रहा है दोजार पच्चीस तक के 31 लाक इसमें बड़ोतरी होने का अंदेशा जाता है जा रहा है इस समय में तमगान डॉक्टर की टीम हमारे साथ में जो 31 मई को 9 टोबैको डे मनाने जा रहा है आईए उनसे बात करते हैं सबसे पहले में डॉक्टर करतार सिंग साफ से बात करना चाहेंगे करतार सिंग से यह बताए कि जिस प्रकार से यह जो कारेक्रम आज़ित किया गया है कितना महतुपूर्णा लोगों के लिए नमस्कार यह जो एंटी टोबैको डे है इंटरनेशनल डे है डबलो एच्चो के द्वारा इसमें हम लोग खास्तोर से तमाखुव से होने वाले जो नुकसान है इसके द्वारा होने वाला जो कैंसर है उसके बारे में जागरुकता फैलाते हैं ताकि लोग है यह समय पर जान जाए और इस भयानक दर्दनाग बीमारी से अपना बचाव कर सके इसमें हमारे एक चेन बनेंगी जिसमें सब लोग एंजियोज हैं हमारे होस्पिटल के काफी स्टाफ हैं सब लोग एवेर्नेस हमारे डॉक्टर थे सब लोग इसमें सामिल होंगे इंक्लूडिंग फान दे मैनेजमेंट सर गवर्मेंट कि रहरसे कितनी सुइदाइर दी जाते इस अस्पटाल को गवर्मेंट का दरब से जितनी स्कीम सहेु है जैसा अम राजी गन्री स्कीम है अपना कि मैं अपना सभी स्की में और एंजेयो भी जो हमारे अपे एंजेयो भी देते हैं जैसा भी जो मैंने बता है था कैम्स के बारे में तो यह अभी इस साल हमको नाश्डल रिश्डियरश इस्ट्यटूट है उनके तरफ से सब्सक्राइब यह कर रहे तो यह सभी चलते रहते हैं सर यह बते कि नए नई टेक्नलोजी विकसित हो रही है इसका कितना फाइदा आप सभी तमाम डॉक्टर्स की टीम को होने जा रहा है बिल्कुल यह बात सही है कि हम सभी डॉक्टरों का इसका फाइदा है क्योंकि जत्ते भी नई टेक्नलोजी हो रही है और आप देख रहे हैं वो सामने एक चितर देख रहा है बहुत जल्दे हो नई बिल्डिंग भी हम लोग कर रहे हैं और वो सारी सुभी दा है आज इस अंडर रूफ हमने दे दी है और हमारे जो जितने भी सक्री का हमारे ओफिस बेर हैं ये पूरा काम कर रहे हैं हम लोगों को सपोर्ट कर रहे हैं और हर डिपार्मेंट के अंदर हम पूरा उसमें संगे लिए बिल्कुल कैंसर के दिरोक्ताम करना हो तो जनजागरू तिकना बहुत जरूरी है इसके लिए लोगों को अवेर्नेस होना बहुत जरूरी है और इसी के चलते राष्टर संदों तुक्ले जमाराथ कैंसर रिजिनल अस्पतार के और से 31 मई को 9 टोबेको डे आईजित किया गया है दर्शकों ने और लोगों ने अपना पूरा स्वयोग दीजिए यही समय की मांग है और टोबेको को इदिक कैंसर टोबेको को पूरी तरह से अगर निकालना हो तो जनजागरूती के लिए हम सब का स्वयोग बहुत जरूरी होना है राश्टर संद्र दुखली जमारत कैंसर रिजिनल अस्पालत से कैमरा परसन अखलेज भारत दोच के साथ संजाई मिरभ बीसे नियूज नाकपूर